नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel keys to success academy में। आज के इस वीडियो में अपन Unit 4 का टेस्ट देखेंगे और ये टेस्ट नंबर 4 है, जैसे कि आप लोग को यहाँ पे दिख रहा होगा। मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग प्रारंभिक परीक्षा का टेस्ट सीरीज देख रहे हैं और ये जो अपना टेस्ट होगा आज का समीक्षा इंस्टीट्यूट का होगा, ठीक है। और आपको जो भी जानकारी मिलेगी संपूर्ण व्याख्या सहित होगी और टारगेट आपका ये होना चाहिए कि एट्टी प्लस क्वेश्चन कैसे सॉल्व करें। तो आप बढ़िया तरीके से वीडियो को देखिए, एंजॉय कीजिए। इतने टेस्ट दे देंगे, इतने टेस्ट दे देंगे कि आप टेस्ट लगा लगा के आपका मैक्सिमम जितना भी सिलेबस है उसका रिवीजन हो जाएगा, ठीक है। तो बस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको अब मिलने वाले हैं 40 से ज़्यादा टेस्ट, ठीक है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
आज हम mppsc prelims unit 4 MP geography के टेस्ट का डिस्कशन करेंगे। इसमें पहला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के संदर्भ में असत्य कथन को छांटिए। ऑप्शन ए है गुना शिवपुरी व मुरैना श्योपुर में ज्वार उत्पादन होता है। ऑप्शन बी है खंडवा व खरगोन में चावल और कपास का उत्पादन होता है। ऑप्शन सी है बैतूल छिंदवाड़ा सिवनी में चावल कपास ज्वार का उत्पादन होता है। और ऑप्शन डी है गेहूँ संपूर्ण पूर्व मध्य प्रदेश में उत्पादित होता है। तो ऑप्शन डी यहाँ गलत होगा क्योंकि गेहूँ संपूर्ण पूर्व मध्य प्रदेश में नहीं होता, बल्कि यह मुख्यतः मालवा और बुंदेलखंड क्षेत्र में उत्पादित होता है। क्वेश्चन नंबर दूसरा है, इसमें असत्य युग्म को छांटना है। ऑप्शन ए है राष्ट्रीय धान अनुसंधान केंद्र इंदौर में है, बी है कृषि अभियांत्रिकी अनुसंधान केंद्र भोपाल में है, सी है एशिया का पहला सैलरेज जैविक खाद संयंत्र भोपाल में है, डी है मवेशियों का चारा बनाने का संयंत्र धार में है। तो यहाँ ऑप्शन ए जो है वो असत्य हो जाएगा क्योंकि राष्ट्रीय धान अनुसंधान केंद्र इंदौर में नहीं, यह ओडिशा कटक में है। ऑप्शन क्वेश्चन नंबर तीसरा हो है राजमाता विजया राजे सिंधिया कृषि विश्वविद्यालय कहाँ है? तो इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा, ग्वालियर। क्वेश्चन नंबर चार है कि मध्य प्रदेश में सर्वाधिक सिंचित फसल कौन सी है? तो सर्वाधिक सिंचित फसल है गेहूं, ऑप्शन नंबर ए। पांचवा है बाढ़ सागर परियोजना किन राज्यों की संयुक्त परियोजना है? तो ये तीन राज्यों की संयुक्त परियोजना है, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और बिहार की। फिर है छठवां क्वेश्चन, बारना परियोजना किस जिले में है? तो बारना परियोजना ऑप्शन डी रायसेन जिले में है। तो ये बारना जो है ये नर्मदा की एक सहायक नदी है, उसी पे स्थित है ये। फिर है सातवां क्वेश्चन, पश्चिमी मध्य प्रदेश में सिंचाई का प्रमुख साधन निम्नलिखित में से क्या है? तो पश्चिमी मध्य प्रदेश में सिंचाई का साधन कुएं हैं, ऑप्शन नंबर सी। आठवां क्वेश्चन है, नहरों द्वारा सर्वाधिक सिंचाई कहाँ होती है? तो नहरों द्वारा सर्वाधिक सिंचाई होगी उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में, ऑप्शन नंबर बी। क्वेश्चन नौवां है, निम्नलिखित में से असत्य युग्म को छांटना है। तो ऑप्शन ए है थावर परियोजना विदिशा, महेश्वर परियोजना खरगोन, जोबट परियोजना अलीराजपुर और बावनथड़ी परियोजना बालाघाट में। तो इसमें ऑप्शन नंबर ए असत्य हो जाएगा क्योंकि ये थावर परियोजना विदिशा में ना होकर मंडला में है।
फिर है दसवां क्वेश्चन, चंबल घाटी परियोजना के संबंध में असत्य कथन है। तो प्रदेश और राजस्थान की संयुक्त परियोजना है, ऑप्शन ए। ऑप्शन बी है जवाहर सागर जल विद्युत केंद्र चंबल नदी पर है। ऑप्शन सी है इस परियोजना पर दो बाँध स्थित हैं और ऑप्शन डी हो जाएगा इस परियोजना से तीन सौ छियासी मेगावाट जल विद्युत का उत्पादन होता है। तो यहाँ ऑप्शन नंबर सी जो है असत्य हो जाएगा। इस पे परियोजना पे दो बाँध नहीं बल्कि तीन बाँध हैं, एक गांधी सागर बाँध, एक राणा सागर बाँध और एक जवाहर सागर बाँध। क्वेश्चन है चंबल नहर सिंचाई परियोजना संबंधित है, तो ये यमुना नदी बेसिन से संबंधित हो जाएगा क्योंकि चंबल तो यमुना की सहायक नदी है। फिर है बारहवां क्वेश्चन, जवाहर सागर जल विद्युत परियोजना किस नदी पर है? तो ये भी चंबल नदी पर ही स्थित है। फिर अगला क्वेश्चन हो जाएगा मध्य प्रदेश की प्रमुख फसल क्या है? तो इस ऑप्शन में मध्य प्रदेश की प्रमुख फसल गेहूँ हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है सात सौ पचास मेगावाट का सोलर पावर प्लांट मध्य प्रदेश के किस जिले में है? तो ये ऑप्शन नंबर बी रीवा जिले के गुढ़ तहसील में हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से किस कृषि पद्धतियों का सही क्रम क्या है? तो इसमें आ, सही क्रम हो जाएगा बी, सबसे पहले मिट्टी तैयार करना, फिर बुआई करना, फिर सिंचाई करना, फिर कटाई करना। अगला क्वेश्चन है मध्य प्रदेश के निम्नलिखित जिलों को उनके अनूठे उत्पाद के साथ मिलाना है। तो यहाँ अशोकनगर में क्या हो गया, चंदेरी की साड़ियाँ, खरगोन में हो गया महेश्वरी साड़ियाँ, बुरहानपुर में हो गए केले और मंदसौर के लहसुन हो गए। तो ये ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी। फिर है कौन सा ताप विद्युत केंद्र मध्य प्रदेश और राजस्थान की संयुक्त परियोजना है? तो यहाँ हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सतपुड़ा ताप विद्युत केंद्र, ये मध्य प्रदेश और राजस्थान की संयुक्त परियोजना है। अठारहवां है असत्य युग्म का चयन करना है। मेघनगर, झाबुआ, पीलूखेड़ी, रायसेन, पुरैना, पन्ना, मनेरी, मंडला। तो यहाँ बी पीलूखेड़ी असत्य है, रायसेन जिले में नहीं है। फिर है औद्योगिक मध्य प्रदेश औद्योगिक विकास निगम की स्थापना कब हुई? तो मध्य प्रदेश औद्योगिक विकास निगम की स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ में हुई है। बीसवां क्वेश्चन है निम्नलिखित औद्योगिक केंद्रों और उनके उद्योगों के जोड़े ठीक करें। तो सूची वन हो गई सिक्योरिटी पेपर मिल, तो ये अपनी होशंगाबाद में है। करेंसी प्रिंटिंग प्रेस ये देवास में है। अखबारी कागज़ का कारखाना ये नेपानगर में है और एल्केलाइड फैक्ट्री हो गई नीमच में। तो ऑप्शन नंबर बी का हो जाएगा डी सही। फिर है इक्कीसवां जनगणना कार्य किस जनसंख्या अधिनियम के अनुसार किया जाता है? तो यह जनसंख्या अधिनियम उन्नीस सौ अड़तालीस के अंतर्गत किया जाता है। फिर है अगला क्वेश्चन, मृत्यु दर का आकलन किया जाता है। तो मृत्यु दर का आकलन किया जाता है प्रति एक हज़ार पर। फिर है किसी अर्थव्यवस्था में कुल प्रजनन दर को किस रूप में परिभाषित किया जाता है? तो कुल प्रजनन दर है एक महिला की गर्भधारण आयु के अंत तक उसके उसने जन्मे जीवित बच्चों की औसत संख्या। तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। फिर है चौबीसवां क्वेश्चन, मध्य प्रदेश का जनसंख्या घनत्व कितना है? तो अपना जनसंख्या, मध्य प्रदेश का जनसंख्या घनत्व है दो सौ छत्तीस प्रति वर्ग किलोमीटर। फिर है पच्चीसवां, न्यूनतम जनसंख्या वाले जिलों का अवरोही क्रम क्या है? तो ये अवरोही क्रम पूछ रहा है, इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी उमरिया, फिर हो गया हरदा, फिर है आगर मालवा, फिर हो गया निवाड़ी, ऑप्शन नंबर सी। फिर है छब्बीसवां, दो हज़ार ग्यारह में मध्य प्रदेश की साक्षरता के सम, साक्षरता दर के संबंध में सही विकल्प है। तो इसमें हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, तिरसठ दशमलव सात परसेंट से बढ़कर उनहत्तर दशमलव बत्तीस प्रतिशत हुई है, ऑप्शन नंबर बी छब्बीसवां का। फिर है अगला क्वेश्चन, जनसंख्या किस सूची का विषय है? तो जनसंख्या संघ सूची का विषय है, ऑप्शन नंबर ए। फिर अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस जिले में सबसे कम नगरीय जनसंख्या है? तो सबसे कम नगरीय जनसंख्या डिंडोरी में है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, और सबसे ज़्यादा भोपाल में है। फिर है उनतीसवां, मध्य प्रदेश में धार्मिक जनसंख्या के आरोही क्रम को सजाना है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। सबसे पहले सबसे कम संख्या में सिख हैं, उसके बाद बौद्ध हैं, उसके बाद जैन हैं, उसके बाद मुस्लिम हैं और फिर सबसे पहले हिंदू आते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा इसका। फिर क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है तीस नंबर, मध्य प्रदेश का सर्वाधिक नगरीकृत जिला है। तो नगरीकृत जिला अपना भोपाल हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। फिर इकतीसवां, मध्य प्रदेश का सबसे कम जनसंख्या वृद्धि दर वाला जिला है। तो सबसे कम जनसंख्या वृद्धि दर ऑप्शन बी अनूपपुर हो जाएगा और सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर वाला जिला इंदौर है। फिर बत्तीसवां, गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत नहीं है। तो गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत इसमें क्या हो जाएगा? परमाणु ऊर्जा, ये अपनी गैर परंपरागत नहीं है। फिर है तैंतीसवां, निम्नलिखित में से कौन सा असत्य है? ऑप्शन ए हो जाएगा सूती कपड़ा उद्योग में मध्य प्रदेश का तीसरा स्थान है। चीनी की पहली मिल रतलाम में स्थापित की गई थी। मध्य प्रदेश हथकरघा विकास निगम की स्थापना उन्नीस सौ छिहत्तर में की गई और इलेक्ट्रॉनिक कॉम्प्लेक्स सागर में है। तो इस यहाँ ऑप्शन नंबर डी गलत हो जाएगा, इलेक्ट्रॉनिक कॉम्प्लेक्स सागर में ना होकर इंदौर में है। फिर है नर्मदा नियंत्रण प्राधिकरण की स्थापना, तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 1980 में हुआ था। फिर है मध्य प्रदेश में सर्वाधिक सिंचाई किसके द्वारा होती है? तो मध्य प्रदेश में सर्वाधिक सिंचाई कुओं के द्वारा हो रही है। फिर है मध्य प्रदेश के संबंध में निम्नलिखित कथनों में कौन सा कौन सा कथन असत्य है? ये हो जाएगा तालाबों द्वारा सर्वाधिक सिंचाई बालाघाट में होती है। ऑप्शन बी है पश्चिमी मध्य प्रदेश में सिंचाई का प्रमुख साधन कुएं हैं। और ऑप्शन नंबर सी है सबसे अधिक नलकूपों की संख्या मध्य भारत के पठार के क्षेत्र में है और न्यूनतम सिंचाई वाला जिला डिंडोरी है। तो यहाँ ऑप्शन नंबर सी असत्य हो जाएगा क्योंकि सर्वाधिक नलकूपों की संख्या ये मालवा क्षेत्र में अधिक है।
फिर है सैंतीसवां क्वेश्चन, दे देजड़ा देवड़ा परियोजना किस जिले में? तो ये खरगोन जिले से संबंधित है। युग्मों से में से सही सुमेलित नहीं है, तो इसमें की क्षमता है गांधी सागर जल विद्युत परियोजना 115 मेगावाट, राणा सागर जल विद्युत परियोजना एक सौ बहत्तर मेगावाट, बाण सागर जल विद्युत केंद्र ये 425 मेगावाट और ओमकारेश्वर जल विद्युत केंद्र 450 मेगावाट। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, ओमकारेश्वर जल विद्युत केंद्र की क्षमता 450 मेगावाट नहीं है। फिर है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। चंबल घाटी मध्य प्रदेश और राजस्थान की संयुक्त परियोजना है। फिर दूसरा है इस परियोजना में चंबल नदी पर तीन बांध बने हुए हैं। इस परियोजना से चार सौ छियासी मेगावाट विद्युत उत्पन्न की जाती है और जवाहर सागर जल विद्युत केंद्र की उत्पादन क्षमता एक सौ बहत्तर मेगावाट है। तो इसका सही कथन पहला और दूसरा हो जाएगा। चंबल घाटी परियोजना मध्य प्रदेश और राजस्थान की है, ये भी सही है, और चंबल नदी पर तीन बांध बने हुए हैं, ये भी सही है। फिर है अगला चालीसवां क्वेश्चन, सही सुमेलित कीजिए। तो मोहिनी सागर बांध हो जाएगा ये शिवपुरी में, और बिरसिंहपुर परियोजना हो जाएगी अपनी ये उमरिया में, और बरगी परियोजना जबलपुर में, और ये चंदेल परियोजना बच रही है तो ये खंडवा में हो जाएगी। इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। पहले का दूसरा और दूसरे का तीसरा और तीसरे का चौथा और चौथे का पहला हो जाएगा। अब है इकतालीसवां क्वेश्चन, सौर ऊर्जा से पानी गर्म करने का देश में सबसे बड़ा संयंत्र कहाँ है? तो ये भोपाल जिले में, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। फिर है औद्योगिक केंद्र बैढ़न के जिले के अंतर्गत आता है, तो बैढ़न ये सिंगरौली जिले के अंतर्गत आता है, ऑप्शन नंबर ए। अब अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से सुमेलित नहीं है, तो छाता उद्योग महू में, जड़ी बूटी उद्योग पनार घाटी क्षेत्र में, साइकिल उद्योग गुना में और पावर लूम उद्योग जबलपुर में। तो इसका आंसर डी हो जाएगा क्योंकि पावर लूम उद्योग जबलपुर में नहीं है। अगला क्वेश्चन है प्रथम चीनी मिल कहाँ स्थापित की गई थी? तो प्रथम चीनी मिल जावरा रतलाम में स्थापित की गई थी, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। पैंतालीसवें का क्या है, सुमेलित करना है, सुमेलित है प्रथम चीनी मिल बुरहानपुर, प्रथम कागज मिल बुरहानपुर, प्रथम सीमेंट उद्योग कटनी और सूती मिल रतलाम में। तो इसका हो जाएगा प्रथम कागज मिल बुरहानपुर, यही बस सही है। मध्य प्रदेश में जरी कढ़ाई उद्योग स्थापित किया गया, तो जरी कढ़ाई ये भोपाल की बेगमों द्वारा शुरू किया गया था, तो ये बी सही हो जाएगा, भोपाल। सैंतालीसवां क्वेश्चन है मध्य प्रदेश में सूती वस्त्र उद्योग सबसे पहले स्थापित कहाँ हुआ था? तो सूती वस्त्र उद्योग सबसे पहले बुरहानपुर में स्थापित किया गया था, इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा।
अब इसमें सही सुमेलित नहीं है। जूट मिल राजगढ़ में, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री कटनी में, कीटनाशक दवाई भोपाल में, विद्युत चलित पंप सागर में। तो इसका सही हो जाएगा डी नंबर, ये विद्युत चलित पंप सागर में स्थित नहीं है। फिर मध्य प्रदेश का पहला निर्यात संवर्धन पार्क कहाँ है? तो अपना पहला, अपने यहाँ पहला निर्यात संवर्धन संवर्धन पार्क ये हो जाएगा पीथमपुर पीथमपुर धार में। मड़ीखेड़ा जल विद्युत परियोजना, तो ये मड़ीखेड़ा जल विद्युत। अब क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, नवीनतम मध्य प्रदेश जल नीति किस वर्ष आई है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 2022 में। फिर है अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में निम्नलिखित में से किस जिले में सबसे कम पोषण घनत्व है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी विदिशा हो जाएगा। फिर है अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश की मृत्यु दर कितनी है? तो मध्य प्रदेश की मृत्यु दर आठ व्यक्ति प्रति एक हज़ार में है। फिर है मध्य प्रदेश की जन्म दर से संबंधित सही कथन को चुनिए। तो इसमें ऑप्शन क्या क्या है? मध्य प्रदेश की जन्म दर 25 है, सबसे अधिक जन्म दर इंदौर ज़िले में दर्ज की गई है और सबसे कम जन्म दर ग्वालियर ज़िले में दर्ज की गई है। तो इसका आ, सही आंसर होगा बी, केवल एक और तीन सही है। तो मध्य प्रदेश की जन्म दर 25 है, ये सही है, और सबसे कम जन्म दर ग्वालियर ज़िले में दर्ज की गई है, ये सत्य है। और इसमें सबसे अधिक जन्म दर जो है वो सिंगरौली ज़िले में दर्ज की गई, इसलिए ऑप्शन नंबर दो यहाँ पे गलत होगा और इसका सही आंसर है बी, केवल एक और तीन। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पचपन, जनगणना 2011 के अनुसार मध्य प्रदेश में 80 वर्ष से अधिक आयु के लोगों में लिंगानुपात क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा एक ऑप्शन नंबर ए ग्यारह सौ पंचानवे व्यक्ति। फिर है अगला क्वेश्चन, विश्व आर्द्रभूमि दिवस 2 फरवरी कहाँ मनाया गया था 2024 का? तो ये मनाया गया था ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सिरपुर झील, ये इंदौर पे। फिर है संतावन क्वेश्चन, पगारा बांध ये जौरा मुरैना में है, इसका निर्माण किस वर्ष में किया गया था? तो इसका निर्माण हुआ था 1927 में। फिर है अगला क्वेश्चन, रायगवां सिंचाई परियोजना कहाँ स्थित है? तो ये हो जाएगा छतरपुर में, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित सिंचाई परियोजना को उनके जिले से मिलान करें। तो इसका आंसर हो जाएगा बी नंबर। तो पहले का चौथा हो जाएगा जिसमें बेदा परियोजना हो जाएगी खरगोन की, दूसरे का दूसरा हो जाएगा इसमें रोसरा परियोजना कटनी की हो जाएगी, तीसरे का पहला हो जाएगा जिसमें मछरेवा परियोजना नरसिंहपुर की और चौथा अतरिया परियोजना हो जाएगी फोर्थ का तीसरा कटनी जिला हो जाएगा। तो ये फिफ्टी नाइन का ऑप्शन नंबर बी हो गया। फिर है अगला साठ नंबर का क्वेश्चन, मध्य प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा जल निकाय भारत सरकार के एनपीसीए जलीय पारिस्थितिकी तंत्र के संरक्षण के लिए राष्ट्रीय योजना है, उसके तहत शामिल नहीं किया गया है? तो इसका हो जाएगा बी नंबर, जो ये गिरिवर तालाब शाजापुर में इसको शामिल नहीं किया गया है, जबकि सिंध सागर, अमृत सागर, सीता सागर इन तीनों को एनपीसीए के अंतर्गत शामिल किया गया है। फिर है रामसर का सचिवालय कहाँ स्थित है? तो ये हो जाएगा ग्लैंड स्विट्जरलैंड में, ऑप्शन नंबर डी। फिर है अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कथनों में से सही विकल्प का चयन करना है। तो ऑप्शन क्या क्या है? मध्य प्रदेश के भूजल की सुरक्षित जल उपलब्धता 2004 की तुलना में बेहतर हो रही है। फिर है 2021 की तुलना में 2022 में अधिक वर्षा वाले जिलों की संख्या में वृद्धि हुई है और तीसरा है जबकि कम वर्षा वाले जिलों की संख्या में कमी आई है। तो इसका ये तो इसका बी सही होगा। दूसरा और तीसरा 2021 की तुलना में 2022 में अधिक वर्षा वाले जिलों की संख्या में वृद्धि हुई है और कम वर्षा वाले जिलों की संख्या में कमी आई है। फिर अगला क्वेश्चन, भारत सरकार की अनुशंसा पर मध्य प्रदेश के किन दो शहरों को वेटलैंड सिटी एक्रीडेशन कार्यक्रम के अंतर्गत शामिल किया गया है? तो ये हो जाएंगे, इसका हो जाएगा सी, इंदौर और भोपाल जिला हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। फिर है अगला क्वेश्चन, 2023-24 के अनुसार मध्य प्रदेश में फसल उत्पादन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसमें सही कथन नहीं है, तो इसमें हम देखते हैं ऑप्शन क्या क्या है। अनाज उत्पादकता में उल्लेखनीय वृद्धि हुई है और बी है दाल उत्पादन में उल्लेखनीय वृद्धि हुई है, सी है कुल मिलाकर फसल उत्पादन क्षेत्र में वृद्धि हुई है, जबकि चौथा है कुल फसलों के क्षेत्र का विस्तार हुआ है। तो इसका सही हो जाएगा, मतलब इसका सही कथन नहीं है ए नंबर, अनाज उत्पादकता में उल्लेखनीय वृद्धि हुई है, ये ऑप्शन सही नहीं है, बाकी सभी सही हैं इसमें। अगला क्वेश्चन है पैंसठ नंबर, 2023-24 में निम्नलिखित में से किस फसल का क्षेत्रफल घट गया है? तो ये हो जाएगा गेहूं, सी गेहूं का, तो गेहूं का क्षेत्रफल घट चुका है। मध्य प्रदेश के बड़े क्षेत्र में निम्नलिखित में से किस दलहन की खेती की जाती है? तो दालों में सबसे ज़्यादा खेती किसकी की जा रही है? तो ये हो जाएगा सी, चना की, ऑप्शन नंबर सी सही होगा इसका। फिर है अगला क्वेश्चन, मेरी पॉलिसी मेरे हाथ किस योजना का हिस्सा है? तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। फिर निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय कृषि उत्पादन लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए कृषि उन्नति के तकनीकी घटक में से एक नहीं है? तो इसका हो जाएगा बी नंबर, एग्री जीपीएस। तो एग्री जीपीएस जो है ये इसके घटकों में शामिल नहीं है, जबकि एग्री स्टैक, एग्री जीआईएस और एमपी किसान मोबाइल ऐप ये तीनों को राष्ट्रीय कृषि उत्पादन के लक्ष्यों में शामिल किया गया है।
फिर है मध्य प्रदेश में निम्नलिखित में से किस फसल का उत्पादन सर्वाधिक होता है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए केला। फिर है किस जिले को केले के लिए 2023 का राष्ट्रीय ओडीओपी पुरस्कार मिला है? तो इसका आंसर सी होगा बुरहानपुर। वैसे भी केले का उत्पादन सर्वाधिक बुरहानपुर में होता है। तो सत्तर का हो जाएगा सी नंबर। अगला क्वेश्चन है मध्य प्रदेश का प्रसिद्ध जीरा शंकर चावल कहाँ उगाया जाता है? तो जीरा शंकर चावल ये सिवनी जिले से संबंधित है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए नंबर सिवनी जिला। अगला क्वेश्चन है बहत्तर नंबर का मैत्री क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, ये कृत्रिम गर्भाधान से संबंधित है। फिर है मध्य प्रदेश में कुल कितने दुग्ध संघ हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा बी नंबर छः। चौहत्तर नंबर का फ्लाइट स्क्वाड ऐप किससे संबंधित है? तो ये हो जाएगा सी, ये पशुधन से संबंधित है। फिर है पचहत्तर क्वेश्चन, पचहत्तर नंबर का मार्च 2024 तक किसान क्रेडिट कार्ड जारी करने में मध्य प्रदेश का कौन सा स्थान रहा है? तो इसका हो जाएगा ए नंबर दूसरा स्थान रहा है। फिर अमृत सरोवरों का निर्माण पूरा करने में मध्य प्रदेश का देश में कौन सा स्थान है? तो इसका हो जाएगा बी, ये भी मध्य प्रदेश इसमें भी दूसरे स्थान पर है, ऑप्शन नंबर बी। फिर है सतहत्तर, निम्नलिखित कथनों में सही कथन कथन का चयन करना है। पहला क्या है, सिवनी जिले को वैश्विक मत्स्य सम्मेलन 2023 में अंतर्देशीय मछली पालन के लिए सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार मिला है। दूसरा क्या है, बालाघाट जिले में प्रथमी सरस्वती मत्स्य सहकारी समिति को मत्स्य क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठ कृषि समिति के रूप में मान्यता दी गई है। तो इसका क्या हो जाएगा, दोनों सही हैं। सिवनी जिले को वैश्विक मत्स्य सम्मेलन 2023 में अंतर्देशीय मत्स्य पालन के लिए सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार मिला है और बालाघाट जिले में प्रथमी सरस्वती मत्स्य सहकारी समिति को मत्स्य क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठ कृषि समिति के रूप में मान्यता मिली। दोनों ही सही हो जाएंगे। अठहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से किस जिले में कारपेट पार्क स्थापित किया जाएगा? तो कारपेट पार्क स्थापित किया जा रहा है ग्वालियर में भी और मुरैना में भी, क्योंकि ये ग्वालियर क्षेत्र की कालीन फेमस भी है जिसको जीआई टैग भी मिला हुआ है। तो इसका डी हो जाएगा ए और बी। फिर है सेवेंटी नाइन नंबर का क्वेश्चन, निम्नलिखित बांधों को उसकी नदी से सुमेलित कीजिए जिस पर ये बने हुए हैं। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, जिसमें आ, पहले का पहला ही होगा। तो बांस हो जा रहा छतरपुर व टीकमगढ़ क्षेत्र में है, और दूसरे का चौथा हो जाए जो पारस डो है वो हो जाएगा बैतूल जिले में। सगढ़ है ये विदिशा में ही है, और कुशलपुरा है ये राजगढ़ जिले से संबंधित है। तो इसका उन्यासी का ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। फिर है अगला क्वेश्चन अस्सी नंबर का, निम्नलिखित में से कौन सा शहर स्मार्ट सिटी मिशन के अंतर्गत शामिल नहीं किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी नंबर, ये रीवा जिला शामिल नहीं किया गया है स्मार्ट सिटी मिशन के अंतर्गत।
फिर इक्यासी का 2023-24 तक मध्य प्रदेश के किस जिले में सड़क घनत्व सबसे अधिक है? तो सबसे ज़्यादा सड़क घनत्व अपने यहाँ ये भोपाल जिले में है। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। क्वेश्चन है, कटनी की लोरा श्रृंखला किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ये हो जाएगा बी मैग्नीज के लिए। फिर है तिरासी नंबर का क्वेश्चन, सही कथन का चयन करना है। सौर ऊर्जा के उत्पादन में मध्य प्रदेश प्रथम स्थान पर है और दूसरा एमपी में सबसे ज़्यादा ऊर्जा की खपत घरेलू कार्यों में होती है। तो इसका सही हो जाएगा, इसमें दोनों ही कथन सही नहीं है। सौर ऊर्जा के उत्पादन में भी एमपी पहले स्थान पर नहीं है और सबसे ज़्यादा ऊर्जा खपत घरेलू कार्यों में नहीं होती है। ये दोनों ही क्वेश्चन, ये दोनों ही कथन गलत हैं। ऊर्जा के उत्पादन में भी एमपी पहले स्थान पर नहीं है और सबसे ज़्यादा ऊर्जा खपत घरेलू कार्यों में नहीं होती है। ये दोनों ही क्वेश्चन, ये दोनों ही कथन गलत हैं। फिर चौरासी का मुरैना जिले में फैला कैलारस क्षेत्र किस खनिज के भंडार के लिए प्रसिद्ध है? तो कैलारस क्षेत्र चूना पत्थर के लिए प्रसिद्ध है। ऑप्शन नंबर सी। पचासी नंबर का क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में भूजल संसाधन का अत्यधिक दोहन करने वाले जिले मुख्य रूप से निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में केंद्रित हैं? तो इसका हो जाएगा डी नंबर, तीन मालवा क्षेत्र हो जाएगा। तो मालवा क्षेत्र में भूजल संसाधन का सबसे अधिक दोहन किया जा रहा है। छियासी है, मध्य प्रदेश के सात औद्योगिक केंद्र विकास निगम को कितने क्षेत्रीय कार्यालयों में पुनर्गठित किया गया है? तो इसका हो जाएगा पाँच। तो सात औद्योगिक विकास निगम है और इनके क्षेत्रीय कार्यालय पाँच बनाए गए हैं। सतासी नंबर, बिलौआ व तमोट प्लास्टिक पार्क क्रमशः हैं। तो बिलौआ तो ग्वालियर जिले से संबंधित है और ये तमोट हो जाएगा, ये दमोह जिले से हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका। फिर है औद्योगिक क्लस्टर और उसके स्थान के बीच गलत जोड़ी को चुनना है। तो पोहा क्लस्टर इंदौर, लाइमस्टोन कटनी, नमकीन क्लस्टर इंदौर और इंजीनियरिंग क्लस्टर भोपाल में। तो इसमें ए नंबर इसका गलत हो जाएगा क्योंकि पोहा क्लस्टर इंदौर में नहीं बल्कि उज्जैन में है। फिर है अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प मध्य प्रदेश के चार निवेश गलियारों में से एक नहीं है? तो इसका सही हो जाएगा डी नंबर, भोपाल बीना निवेश गलियारा। ये जो मध्य प्रदेश के चार निवेश गलियारे हैं उनके अंतर्गत शामिल नहीं किया गया है। नब्बे नंबर का क्वेश्चन है, the India Japan investment investment promotion partnership के तहत भारत में स्थापित होने वाले बारह जापानी औद्योगिक टाउनशिप में से एक के रूप में कौन सा शहर विकसित किया जा रहा है? तो ये हो जाएगा बी नंबर, पीथमपुर। फिर अगला क्वेश्चन इक्यानवे नंबर, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश के निम्नलिखित में किस जिले में दस की वृद्धि सबसे कम दर्ज की गई है? तो दस की वृद्धि सबसे कम अनूपपुर जिले में दर्ज की गई है। इक्यानवे नंबर का ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा जिला सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर में से एक था? तो इसका हो जाएगा ए नंबर, सिंगरौली जिला हो जाएगा। निम्नलिखित जिलों को उनकी जनसंख्या घनत्व से सुमेलित करना है।
तो इसका हो जाएगा सी नंबर सही हो जाएगा। तो पहले का तीसरा हो जाएगा सब ज़्यादा यहाँ पे 855 हो जाएगा भोपाल का, अगला हो जाएगा इंदौर का 841, फिर जबलपुर का हो जाएगा चार सौ तिहत्तर और डिंडोरी जिले का सबसे कम चौरानवे हो जाएगा। तो तिरानवे का आंसर नंबर सी होगा। हाँ, चौरानवे नंबर का क्वेश्चन है, कारखाने मुख्य रूप से चूने के भंडार के पास किसके लिए स्थापित किए जाते हैं? तो चूने के भंडार में तो मुख्यतः सीमेंट उद्योग ही स्थापित किए जाते हैं। तो चौरानवे का ए ए हो जाएगा, केवल एक। फिर है निम्नलिखित में से कौन सा जिला चीनी उद्योग से संबंधित नहीं है? तो इसका हो जाएगा बुरहानपुर भी चीनी उद्योग से संबंधित है, हरदा भी चीनी उद्योग से संबंधित है और नरसिंहपुर भी चीनी उद्योग से संबंधित है। तो यहाँ तीनों ऑप्शन इसे ही, इसलिए यहाँ पे डी हो जाएगा, उपरोक्त में से कोई नहीं। छियानवे है, निम्नलिखित में से कौन सा अक्षय ऊर्जा संसाधन नहीं है? तो अक्षय ऊर्जा संसाधन आ, सी है, ये डोलोमाइट नहीं है। बाकी ज्वारीय ऊर्जा, सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा तीनों हमारे अक्षय ऊर्जा संसाधन में शामिल किए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, वेल्सपन सौर परियोजना मध्य प्रदेश के किस जिले में है? तो वेल्सपन सौर परियोजना है ये नीमच जिले से संबंधित है। फिर निम्नलिखित में से कौन सी वाणिज्यिक फसल नहीं है? तो यहाँ पे वाणिज्यिक फसल हो जाएगी जो नहीं है वो बाजरा है, जबकि गन्ना, कपास, केला ये तीनों ही वाणिज्यिक फसलों में शामिल की जाती है। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश ने किस वर्ष अपनी नई औद्योगिक नीति घोषित की थी? तो मध्य प्रदेश की नई औद्योगिक नीति वर्ष 2014 की लागू है, जो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही होगा। फिर है पूर्णा किसकी सहायक नदी? तो पूर्णा हम जानते हैं ताप्ती की सहायक नदी है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा।